Hello friends, welcome to my channel Punjabi Chatkare. मैं रेनू नरूला। जैसा कि व्रत चल रहे हैं तो आज हम एक साबूदाने की रेसिपी बनाएंगे। आइए देखिए मेरे किचन में क्या बना रहे हैं हम।
तो आज हम बनाएंगे sabudana ka chilla. Vrat में हम जब पूरे व्रत रखते हैं तो हमें कुछ ना कुछ अलग अलग वैरायटी चाहिए होती है, कुछ ना कुछ बनाने के लिए कि आज ये बनाएंगे, आज ये बनाएंगे। तो आज हमने बनाया है sabudana ka chilla, जिसके लिए साबूदाना मैंने लगभग ढाई सौ ग्राम लिया है। और ये आप देखिए, मैंने इसको कम से कम छः घंटे के लिए भिगो के रख दिया है। ये मेरा एक कटोरी साबूदाना था और जिसमें मैंने डेढ़ कटोरी पानी डाल के अच्छी तरह से भिगो दिया है इसको, और ये अच्छी तरह से गल गया है। अब मैं इसको सबसे पहले पीस लेती हूँ और जिसमें हम बाद में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, जो सेंधा नमक है, खाने में यही डलता है व्रत में। ये मैं आप देख सकते हैं, ये खड़ा जीरा है, ये मैंने भून के डाला हुआ है, इसका स्वाद बहुत अच्छी तरह आएगा। काली मिर्च डालेंगे, थोड़ी सी हरी मिर्च डालेंगे, थोड़ा धनिया डालेंगे। हल्की सी बाइंडिंग के लिए हम ये कोटू का आटा यूज़ करेंगे। और दो आलू लिए, ये बड़े साइज़ के आलू हैं क्योंकि मेरा साबूदाना ज़्यादा है। तो सबसे पहले मैं जो है इसको पीस लेती हूँ अपने, थोड़ा सा पानी डाल के इसको पीसेंगे। आप देखेंगे ये बिल्कुल साबूदाना जो है मोतियों की तरह बिल्कुल खिल गया है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह ये अच्छी तरह से दान साबूदाना जो है फूल गया है। अब मैं इसमें पानी डालूंगी, इसमें पानी डाल के इसकी फाइन पेस्ट बना लेंगे थोड़ी सी। इस साबूदाने को आप देखिए इस तरह से मैंने पीस लिया है अच्छी तरह से। अब इसको किसी बर्तन में निकाल लेते हैं। ये आलू भी मैंने कद्दूकस कर लिए हैं। कद्दूकस ही करने हैं, हाथ से इसको दबाने नहीं है, नहीं तो वो आलू की गांठें आएंगी इसमें अच्छी तरह से। ये आलू मिक्स कर लेते हैं। बाकी अब काली मिर्च डालेंगे हम। ये आधा चम्मच काली मिर्च है। आप खाना चाहें लाल मिर्च खाएं तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। ये खड़ा भुना हुआ जीरा है, हरी मिर्च, धनिया, ये आधा चम्मच, एक चम्मच हमने नमक डाला। ये नमक स्वाद अनुसार डालिए और अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब मैं अपना कोटू का आटा मिला रही हूँ इसमें थोड़ा सा। ये एक बड़ा चम्मच है।
इससे पानी डाल के थोड़ा अच्छा सा बैटर बनाएंगे इसको, ताकि हमारा चीला जो है अच्छी तरह से बन जाए। ये हमारा बैटर जो है परफेक्ट तैयार हो चुका है। अब इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए हम रेस्ट देते हैं। तब तक मैं अपनी हरी चटनी बना लेती हूँ। हरी चटनी के लिए ये मैंने धनिया ले लिया है, चार से पाँच हरी मिर्च ले ली है। अब मैं इसमें खट्टा करने के लिए आप अमचूर भी डाल सकते हैं, नींबू भी डाल सकते हैं। मैं अनारदाना डाल रही हूँ। नमक स्वाद अनुसार डालिए, आधा चम्मच नमक है। थोड़ा सा पानी डालकर इसको आप पीस लेंगे हम। ये हरी चटनी हमारी तैयार हो चुकी है। इसको अब हम फ्रिज में रख देते हैं। अब हमने आलू का रायता बनाना है, उसकी तैयारी करते हैं। तो ये हमने ले लिए दही। दही को मैंने अच्छी तरह से विस्क कर लिया है। आलू को एक बॉयल आलू लिया है, उसको हमने काट लिया इस तरह से। एक हरी मिर्च डालेंगे थोड़ी सी, दो से चार पत्ते हरे धनिया के, थोड़ा सा भुना जीरा डालेंगे और ये नमक, आप काली मिर्च भी डाल सकते हैं ऊपर से। अब इसके हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। आप चीनी भी डाल सकते हैं, पर मैं चीनी नहीं डाल रही हूँ। इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। आलू डाल रहे हैं हम, अच्छी तरह से मिला लीजिए इसको। ये थोड़ी सी हरी मिर्च, हल्का हल्का टेस्ट आता है, अच्छा लगता है रायते में। दो से चार पत्ते धनिए के, थोड़ा सा भुना जीरा डालेंगे। आप इसमें इमली की चटनी भी डाल के खा सकते हैं, अनार के दाने भी डाल सकते हैं इसमें। तो ये हमारा रायता तैयार हो गया है। तो हम बनाने जा रहे हैं चीला। हमने गैस चला ली है, हल्का तवा गर्म हो गया हमारा। अभी हमने आग को स्लो रखा हुआ है। थोड़ा सा घी लगाएंगे, अच्छे से तवे पे फैला लेंगे इसको। अब हमने चीले का बैटर पोर करना है इसमें। हल्का हल्का सा फैला के, जैसे भी आप छोटा बड़ा आप जैसे भी खाना चाहें वैसे खा सकते हैं। और इसको हल्की आग पे ही सेकेंगे हम। उसके बाद हम अच्छी तरह से सिक जाएगा तो पलट देंगे इसको। अब ये एक साइड हमारा पक चुका है, अब इसको हम पलटेंगे।
ये देखिए, बिल्कुल अच्छी तरह से परफेक्ट बना। अब दोनों साइड से हल्का हल्का घी लगाएंगे। आग को तेज कर दिया हमने। अब दूसरी साइड भी पकेगी क्योंकि हमें करारा करारा चाहिए होता है। ये देखिए, दोनों साइड अच्छी तरह से पक चुकी है। अब इसको हम निकाल लेते हैं। अब दूसरा चीला या बाकी चीले भी हम इसी तरह से अपने बनाएंगे। फिर आपको हम सर्व करते हैं गरम गरम। ये देखिए, ये हमारा साबूदाने का चीला। ये इस तरह से हरी चटनी, आलू का रायता, इस तरह से आप बनाइए और व्रत में एंजॉय कीजिए। ये बहुत ही सॉफ्ट बना है और इसको बनाने में जल्दी ना कीजिए क्योंकि ये धीरे धीरे बहुत ही अच्छी तरह से बनेगा, अगर नहीं तो कभी कई बार टूटने लग जाता है। आप इस तरह से बनाएं और एंजॉय कीजिए व्रत में। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you.